है क्योंकि learn खुद कहता है यदि आप कुछे learn करिये तो L को हटा दीजिए बचा क्या है so if you want to earn then you need to learn first so learning outcome जो NAC कहता है LO learning outcome इसलिए ज्यादा ध्यान देता है NAC यह नहीं कहता कि program outcome क्या है program specific outcome क्या है या program course outcome क्या है वो इसकी भी बात करता है कि LO क्या है learning outcome क्या है हमको कहीं न कहीं हमारे students को lots से hots की ओर ले जाना है lots का मतलब होता है L-O-T-S hots का का थापर है H-O-T-S L-O-T-S जो है low order thinking skills और hots का मतलब है high order thinking skills तो हम अपने students को कैसे lots से hots की ओर ले जाए और हमारे पास students जो है वो lots में हैं बड़ी संख्यां में हैं उन बड़ी संख्यां के बच्चों को हम hots बना दे हम कहते हैं market में यह hot cake के जैसा बिख रहा है तो हमारे बच्चे भी market में वो hot cake बन सके जिल्कों हर कोई लेने के लिए अपनी और आतर्शत कर सके उसमें convert करना है सब्सक्राइब के परिभाषां बहुत अलग हो सकती हैं प्रत्य वेक्ति के लिए अलग हो सकती हैं प्रत्य मुकाम पर अलग हो सकती हैं लेकिन quality है कि आप quality good intention sincere efforts intelligent direction और meticulous execution के साथ यही करते हैं तो वह आपकी quality है आपने नैक में sincere effort किया आपने meticulous ने उसको execute किया उसके बाद आपने intelligent direction दी इंक प्रिंस पर आपने उसको एक दिशा दी और इसलिए उस दिशा का परिचायक है कि इतने सारे महावित्याले हमारे नैक से मुल्यांकित हो पाए और इसी में excellence में बहुत बड़ी घूमी का निवाती है और excellence की जहां तक बात करते हैं तो excellence is not only thinking but taking the thinking into action वो बहुत important है excellence के लिए इसलिए अंग्रेजी में कहावत है thought without action is abortion यदि आप केवल सोचते हैं और उसको अमन नहीं करते तो वह abortion है आगे चलके कहता है action without thought is falling और action ले लेते हैं बिना सोचे समझे तो वो falling इसलिए दोनों में collaboration, coordination, cooperation होना चाहिए कि आपका action और आपके thought ये दोनों collaborate होना चाहिए मतलब आपका mind और आपका heart दोनों का collaboration बहुत ज़रूरी है नैक में जब हम गये थे अभी पिछले में नैक में उन सारे Eastern Vision के सारे SLQAC को प्लाया गया था तो आधरनी आरेन सिंग सर्ट की प्राचर है व्यूवेकी महावित्या लेकिए वो और मैं दोनों जब गये थे और 36 का presentation देने का मौका आया तो मैंने नैक वालों से यही कहा था और जितने बैठी थे उनसे कहा था कि नैक के वाल हैंड होल्डिंग की बात करता है नैक कहता है कि हैंड होल्डिंग करना चाहिए मेंटर मेंटी बनाना चाहिए हम उससे भी एक कदम आगे गए हमने न के वाल हैंड होल्डिंग की बलकि हैंड होल्डिंग करते करते हमने हार होल्डिंग और यह सारा का प्रिणा हार्पोल्डिंग सा है लेकिन आज हमने हार्पोल्डिंग देकी है और यह हाडों बहुत जरूरी है विस संजिवनेश भुरकर है हो Fran विजए के में थ्रतन करने की बहुत जरूर है इस रती सब्सक्वाइब कके भावना के साथ परानुभूती कराने की भी ज़रुरत है कि मेरे आसपास के महावित्याले भी मेरे साथ आगे बढ़ सकें और वो भी आगे चल सकें इस परानुभूती के साथ ना केवल सहानुभूती बलकि परानुभूती के साथ हमको आगे बढ़ने भी ज़रुरत है और इ तो हमें अपने students को employable गनाना है और 50% या फिर उनको हमको self service के लिए motivate करना है या खुद वो service को generate करे ऐसा करने की ज़रत है वो job seeker नहों बल्कि job provider के रूप में convert हो सकते ये भी हमें देखने की ज़रत है और दूसरे ज़रत यह है कि two-third अफ्तर हमारे जो students हैं उन सारे को कहीं न कहीं socially productive activity में engage करने की ज़रत है और इसलिए नाग कहता है community engagement और इसलिए नाग कहता है कि आपका societal enrichment क्या है और किस तरीके से आप अपने महावित्याले से निकल के अपने महावित्याले के comfort zone से effort करके बाहर निकल कर जो activity करते हैं वो community development की activity है तो कैसे social outreach programs हम करते हैं उस पर ही घान देनी की ज़रत है और तीसरा कहता है 75% of the students को जो है हमें professional skills सिखाने की ज़रत है और उन्हें सबसे पहला है soft skills देखने में सुनने में समझने में soft लगता है लेकिन it's very hard to learn it takes time to learn और इसलिए उसका नाम भले soft skill होगा but it is very hard so we have to make the students understand कि soft skill क्या है और इसलिए corporate sector में देखेगा आपके भाई बहन बेका बेके को जब corporate sector में नौबिया लगती है तो सबसे पहले वो ले जाते हैं कि they need to learn the soft skills first और इसलिए call centers के आप फोन लगाए तो बहुत मधूर आवाज में वो आवाज आती है बताईए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं फिर आप बताते हैं फिर अंत में कहता है और कुई बात हो तो बताईए आपके लिए आज का दिन को शुखो आपने अपना मूली समय हमें लिया इसके लिए हम आपके पतीप पतीप बताएं इस इस वाज में आपके लिए हम आपके लिए आपके लिए हम अपने महावीत आले में बुलाके जो हमारे यहां के इग्मेट्टर बाताई इस अपने मुटिवेटेड़ माइंड्स हैं जिन में स्पार्क है उनके साथ उनका इंटराक्शन कराईए और उसके बाद देखे कि वो स्पार्क जो है वो कही न कहीं एक आयाम इनके कारण लेता है और आपने टीवी में एक प्रोग्राम की देखा होगा शार्क्स और शार इस अपने महाविद्यालेव का एक फेस्बूक का पेज ओपन कर लें गूगल अकांट्स खापिर करके एक यूट्यूब चैनल हमारे महाविद्यालेव का हो जहां हमारे महाविद्यालेव की बच्चों की सारी की सारी इस इनोवेशन को यूट्यूब के मार्थ हम से या कहीं न कहीं फेस्बूक के पेज के मार्थ हम से और खास करके इंस्टाग इस पर हमारा जोर नहीं है हमने एक कमिटी ज़रूर बनाई उस कमिटी ने अपनी रिकोर्ट दी है कि राज्य सेवा की परिक्षा कैसे हर साल होती है रिक्तियों की आधार पर वैसे ही सहायक राध्यापोगों की परिक्षा भी रिक्तियों की आधार पर प्रति वर्ष होनी चाहिए ये रिकोर्ट में लिखा है अब इस पर दिर्णाय सरकार को करना है इसलिए मैं इस पर कुछ भी बोलना अभी नहीं चाहूंगा लेकिन यह एक चीज है 100% of the teachers every year should be motivated and guided हर हमेशा teacher को update, upgrade और uplift अपने आप को करने की जबर यदि teacher upgrade, update और uplift होता है तब जाके वो education को uphold कर रहता है इसलिए uphold of education lies only on updating of the teacher अपने महाविद्याड़ें में यह कर सकते हैं प्रत्यक शरिवार को एक एक वेक्ति को बताएं कि आख अपने subject के latest development के बारे में सभी staff member को बताएं एक नया अभ्यान हम start कर सकते हैं commerce वाले बताएं, income tax के rules में क्या-क्या changes हो रहा है किसकी वाले बताएं, historical development क्या-क्या हो रहा है और 36 वाले बताएं किस तरीके से हम हिंदी को आगे बढ़ा रहे हैं मैं महामित्याले में मौंट में जाता हूं और पीजी भी भाग होते हैं वहां जाके देखता हूं तो मुझे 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 प्रेंचंद्र, सुरीकां क्रिपाठी निराला या फिर इनकी फोटो दिखाई देती हैं तो किस छक्रद्री के बात करने हम जहां इन सारे इकिहास्वारों की उपादेता हमारे को ने के पड़ानगी दिखाई नी ती तो हम कहां के बच्चों को पढ़ा रहे हैं चाथिस गर के बच्चों को पढ़ा रहे हैं या उत्तरफदेश के बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो यदि हम अपने माटी से अपने मूल से और अपने लोकल से आत्मसाथ नहीं करते हैं तो गुर्वत्ता उन्हें बेमानी हो और इसलिए गुर्वत्ता जो है वो लोकल टो ग्लोबल होनी चाहिए और एब्री इंस्ट्यूशन जो यूजी सी कहता है कि 2.5 स्केल के साथ नाइक से एक्रिटेट होना चाहिए वो अलग बात है कि हम 2.5 में सारे महाविद्याले को नहीं लापाए लेकिन इतना तो जरूर कर पाए कि वो क्वालिटी का जो पत है उससे जो सारे विखने हुए थे उन सारे को डीले हुए थे उनको हमने आंदर रेट कर पाए और इतने महाविद्यारे को पाहा हुए ल्यांगन करा पाए और आगे चल कर हमारे लिए यह होगा कि जो C ग्रेइप्राद को महाविद्याले है वो B से ऊपर कैशे जो B है वो ऊपर जाकर A तक कैसे पहुँचे उस पर भी हमारा प्रयास अब पॉलिटी पॉलिशी भी होनी ज़िए नाग पुछता है कि हमारे पास क्वालिटी पॉलिटी जा सकता है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फिर इनिशेटिव्स कोन कोसे लेना है हमने मौट में बहुत सारे इनिशेटिवस की बात की थी IQAC से, IQAC के प्रजेटेशन में हमने पुछा कि आपके quality इनिशेटिवस क्या है, तो बताते हैं कि दो कमरे बने सर, फिर सर इधर में हमने teaching post के लिए डिमांड की थी, वो teaching post राजा है सर, यह सारी, जब कि quality initiatives हो नहीं होते quality initiatives होते हैं, अगले आने वाले 5 सालों में, जब पिछले गुजरे हुए 5 सालों में, आपने आपने महाविद्या लेके उन्नययन के लिए क्या-क्या सोचा है, उस quality initiative में आएगा induction program, induction program हम साल के शुरुआत में बच्चों के लिए कर देते हैं, और बता देते हैं, यह subject है, य इस तरीके का course है, ऐसा internal होता है, ऐसा external होता है, और यह सारे teachers है, यह induction program लगातार होना चाहिए, एक बार सामुही क्रूप से होने के बाद, प्रत्यक विभात को induction program कराना चाहिए, पूरा syllabus जो है transparent हो जाना चाहिए, पूरे teachers transparent हो जाना चाहिए, और उस महाविद्याले की जित और वो पूरा induction program लगातार होते रहना चाहिए, इसलिए उसका नाम है induct करना, बच्चों को यदि हम induct नहीं करते हैं, तो हमारा outcome नहीं निकल पाएगा, इसलिए एक कहावत भी है, tell me, I forget, show me, I remember, involve me, I understand, तो जब तक हम students को involve नहीं करेंगे, तब तक हम उनको evolve नहीं कर पाएग So, Angela, unless you involve the students, there will be no evolvement, so evolution somehow नहीं है, तो यदि हमको evolution चाहिए, तो हमें involvement सबसे पहले को students का करना है, और घुसरा है, learning outcome based curriculum framework, जो UGC ने LOCF का दिया है, हमारे हाँ अगले साल से LOCF based curriculum आ जाएगा, हमारे हाँ अगले साल से credit based system आ जाएगा, हमारे हाँ अगले साल से आपको syllabus नही PO, PSO, CO सब लिखा हुआ मिलेगा, आज जो BSC का एक महावित्याले PO कुछ और लिखता है, तो दूसरा महावित्याले कुछ और तीसरा महावित्याले कुछ और लिखता है, सब के PO प्रत्य अलग-अलग program के एक हो जाएंगे और वो भी बन चुका है, वो syllabus अगले साल से हमारे इसका progression कहां हुआ, UG से PG में, PG से PSD में कहां गए पर्चे, या फिर हमारे बच्चों का placement कहा हुआ, उसको track करना हमारे लिए बड़ा मुश्किल होता है, तो क्यों नहीं हर एक महावित्याले है, ऐल्यूमिनी का एक Facebook का page बना दे, जो आपके website में ऐल्यूमिनी का tab है, उसको बहुत आसान है, और आपके email को कोई देखे न देखे, लेकिन Facebook पे तो जरूर देखेगा, क्योंकि वही Facebook जो है, वो book करता है उनके Facebook, इसलिए उसका नाम Facebook, और कहीं न कहीं वो book हो जाएंगे आपके साथ, तो वो जरूरत है हमारी, फिर examination reforms, हम सारे लोग paper का लगातार कहीं सेटिंग करते हैं, और उन सेटिंग में के हम लगातार देखते आ रहे हैं कि पहले हम 10 प्रश्ट देते थे जिसमें 5 बनाने हो देते और आज हम short answer, medium answer, long answer, और objectives में उतर गए हैं, और ये reforms हमारी हो रहे हैं, तो हम एक और reforms हैं, नैक पुछता है कि program outcome, program specific outcome, course outcome के साथ, आपक outcome based questions तो है, unit test में देने लगे, ताकि अचानक से university यदि इस तरीके questions आपको select करने के लिए या बनाने के लिए कहती है, और ऐसे questions exam में आ जाते हैं, तो विद्यार्थी एक दम से घबरा जाएंगे, तो क्यों नहीं हम unit test में ही program outcome based questions बना के बच्चों को पहले से ही अभ्यास कर प्राइब करें, ताकि examination reform के बारे में बच्चे भी चाप्रत हो सकें, जान सकें और हमारा result कहीं पर भी लीचे ना आए, फिर सबस्क्रिस की बात मैं लेकिते, mentoring of non accredited institutions, यदि मेरा institution accredited है, तो मेरी जिम्यवारी है कि मैं आसपास के institutions को भी जाओ, और उनको भी accreditation process के लिए motivate कर और उनकी hand holding से साथ heart holding की में कर पाँ, क्योंकि leader वो होता है जो अपने पीछे कई लोगों को तयार करता है, नहीं, leader वो होता है जो अपने साथ कई लोगों को तयार करता है, और हमें Ubuntu बनने की जरुदत है, एक American South Africa में गया और उसने कहा कि मेरे पास पूरा एक टॉफी की फ और जैसे कुरू से आगे 3 की ओर बढ़ने लगा, तो उसने देखा कि बच्चों ने दो-दो हाथ पैड़ाए, और सारे बच्चों ने एक कुसरे के हाथ पकड़े, और जैसे ही 3 कहा, सब एक साथ दवर के उस पोटली की ओर बैग, और उस पोटली को उन्होंने प्राथ करक सबने बाँ लिए, this is what we mean quality, this is what we mean progression, और ये progression हमारे होना चाहिए, हमारा development horizontal भी होना चाहिए, और जहाँ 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 negative है, तो negative हमेशा horizontal होती है, और जब हम खड़े होते हैं, तो हम vertically ही खड़े होते हैं, तो जहाँ negative है, आप खड़े हो जाईए, चीजी अपने हाँ positive होती So that mindset, that attitude has to be converted among the students and the faculty members, फिर social और industry connect की बाद करते हैं, तो जितनी industries हैं आस पास तो उसके साथ social connection की बाद करें हम, क्योंकि IQSE को ये सब initiatives ले री हैं, इसलिए इसकी बाद कर रादा था, promoting quality research, जिस तरीके से हम quality research को आगे बढ़ा सके, Quality research कैसे हो सकता है, interdisciplinary कैसे हो सकता है, या multidisciplinary कैसे हो सकता है, इसलिए मैंने कहा, कि यह महावित्यालय research, how to write a research paper पर यदी workshop कर रहा है, तो एक quality initiative है, उस quality initiative में हमको भी भाग लेने की ज़रुरत है, हो सकता है resource person और आप, जब interaction करें, तो एक और नई quality निकल कर वाहरा जाएगी, और इसलिए Bacon ने कहा था, कि reading makes a, what? full man, no, reading makes a full man, reading makes a good man, conference a ready man, and writing makes an exact man, तो इसलिए reading makes a good man, conference a ready man, conference मतलब interaction, वो जो है, conference जो है, that makes you, and writing makes you an exact man, and writing is really difficult, इसलिए किसी language को learn करना, सबसे पहणा होता है, L-S-R-W, listening, speaking, reading, or writing, writing, is the toughest job in this world, so nobody can become a wonderful writer, until unless there is a huge number of practice being done by a particular person, तो इसलिए writing सबसे important है, तो हमें उन बच्चों को उस skill की ओर भी आगे ले जाना है, फिर promoting quality research की बात है, ICT-based, thanks to corona, कि 10% of the handset, या mobile जिसका हम use कर पा रहे थे, आज हम 50% तक उसका use कर पा रहे है, और वो ICT, यह ICT नहीं है, कि मेरे हाँ projector नहीं है, मेरे हाँ electricity नहीं रहती, एक Google में एक PowerPoint का software आता है, उसमें आप WhatsApp ग्रूप बना के बच्चों को भेज़िए अपना PowerPoint, और जिन महावितियाले में पहले हम तांगा करते हैं कि mobile वर्जित है, उन्हीं महावितियाले में आजकर mobile अर्जित है, तो उसी mobile के थुआ पूरा का पूरा PowerPoint उनको दिखा सकते हैं एक बच्चे के पास PowerPoint है, दो आजु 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 में पैठ जाएंगे और आपका पूरा PowerPoint हो जाएगा, कहां लिखा है, ICT में आपके पास projector होना जाएगा, कहां लिखा है आपके पास ICT में electricity होनी चाहिए, इस इस वट innovation what NAC wants, and this is what the innovation what the state wants, और जब state की want है, state की need है, तो we are just the facilitators to make this happen in a state which is known as the well-organized state as far as NAC is concerned, तो इसलिए orientation program for new students इससे बांटिंग होगी, और students उस महावे तयाले को बड़े अच्छे तरीके से जान पाएंगे, समझ पाएंगे, और फिर उनकी activities में जो है, वो लगातार activities को change करते जाएए, literary activities कराएए, cultural activities कराएए, historic places हैं, उनकी activities कराएए, और activities के वर अपने महावित्यालियों में मत कराएए, तो community में भी कराएए, कभी जाके पंचायत में अपने हागा banner टांके वहाँ activity कराएए, किसी दिए self-help group का banner उठाके अपने महावित्यालियों में ले आएए, उनको बुल collaboration और linkage simple आपके papers में चल सकते हैं, लिकिर MOU को हमेशा और हमेशा stamp paper में कराना है, क्योंकि वो legal document है, उसके legal implications होते हैं, इसलिए MOU has to be on stamp paper only, और बहुत सारे जगवे हम कहते हैं, हमारे MOU को माना नहीं क्योंकि वो simple paper में होता है, तो इसलिए collaboration linkages आप करिए, linkages खास करके आप उ reading institutions है, वहां भी काईए, you need to bridge the gap between the schools and colleges, हमारा महाविध्याले है तो उनका विध्याले है, तो विध्याले से ही ये महाविध्याले बन पा रहा है, तो उस विध्याले के बच्चे जो आते हैं, उनके साथ हमारा interaction होना चाहिए, और महाविध्याले में peer teaching कराईए, कि BG के पढ़ाना बन करते हैं, यह हम को करना है, लेकिन हमारे direction में, हमारे direction में, हम पीछे बैठ के, उनको कैसे orient करते हैं, कैसे उनमें teaching skills develop करते हैं, क्योंकि वो skill नहीं होगा, तो skill में से S हटा दीजिए, बचा, kill, और kill में से K हटा दीजिए, बचा, kill, so we are producing the ill students to be killed by the society, because the students do not have the skill So, इसलिए, it's always necessary to stop complaining, और stop इसलिए कहता है, stop में से S हटा दीजिए, बचा क्या, top, you can reach the top, if you stop complaining, हम लगातार complain करते चले जाते हैं, और जब हम stop को देखते हैं, तो उसमें से S हटा दीजिए, you are always on the top, so that initiative has to be taken by every individual, every institution, to work ahead of that, और इसलिए, focus जो है, वो outcome fails रना चाहिए, इसलिए, aims and objectives, हमने अभी NAC में अपने महाविध्याले का mission और vision कहीं कहीं से उठा के लिख दिया, और इसलिए NAC ने कहा कि your mission and vision doesn't match with the activities you have conducted, हमने कहा कि हमने इन सारे students के लिए, जो कि वीकर section से आते हैं, बहुत सारे programs करते हैं, उसके लिखा था, लेकिन एक भी program हमारे हुआ अब mission और vision, महाविध्याले की समस्तर गत्यविधियों को देखते हुए बनाईएगा, ताकि उस mission और vision के अनुसार, आप इतनी activities करते हैं, वो एक तुक्रेसरा collaborate होना चाहिए, उस तरीके से हमको aim करने की जरुरत है, और ये personality development, हमने कभी करवाया था, personality development मतलब ये होता है, क कैसे हम अपने महाविध्यालेव में एक finishing school बना सक, मेट्रोस में जाएगा finishing school होता है, how to dress up, how to come to an interview, how to interact with the people and how to have an eye contact with the person who is interviewing you, आपको जो सक्षत्तार ले रहा है, उसके साथ आपका eye contact कैसा होना चाहिए, और कितने देर का eye contact होना चाहिए, और कितने देर बाद आपका eye contact जो हर एक चीज में हमारे बच्चों को बताने के जरुरत है, मैं मानता हूँ कि यह सुखमा का भी बच्चा है, वो भी किसी Mumbai के बच्चे से कम नहीं है, लेकिन कम तर इसलिए हो जाता है, क्योंकि उसको यह skills नहीं होती है, और इसलिए वो कम तर हो जा रहा है, और हम कहते हैं हम सारे बच्चे जो हैं अंग्रेजी में बड़े कमजोर हैं, बच्चे कोई भी कमजोर नहीं है, न हम कमजोर हैं, मैं हमेशा कहता हूँ कमजोर को उल्टा पढ़ना चाहिए, कमजोर वो इसलिए है क्योंकि उसने जोर कम लगाते हैं, इसलिए आप कमजोर है, और जिस दिन आ तो बहुत अच्छी हिंदी बोल सके और अपनी और उन लोगों को आकरशित कर सके यह होना चाहिए मैंने बहुत सारे इंटर्वूस फिल्मैक्टर्स के देखे थे जो स्टार्ट इंग्लीश में करते हैं और उसके बाद तुरंत वो इंग्लीश में आ जाते हैं किन अजिए हिंदी को हम अचितने बैच्छाना ले जा सकता है तो हम क्यों नहीं अपने बच्छों को बोद सकते हैं कि मा, मैं आज महावित या ले जा रहा हूं, अंग्रेजी का कालखंड होने वाला है, अंग्रेजी का अध्याबा खाएंगे, पढ़ाएंगे, और उसके बाद अध्यास देएंगे, उस अध्यास पे हमें अंक देएंगे, और अंक से तह होगा, कि मैंने उद्दिल्ड किया, अनदुरिज़ किया फिर मैं प्रयास करूगा और उस प्रयास के बाद मैं पुना अध्यास करूगा और आप जो सोचती है उस पुकाम को मैं हासिल कर लोगा हम हमेशा कहते हैं हमी कॉलेज जाना है टीचर आने वाले हैं इंग्लीश का लेसन होगा और उपढ़ाएंगे टेस् और ले λेगें फिर पता चलिए गा मैं पास याउंका पषेल होंगा तक उसी ओनी इंग्रेजी प्रियोंग करते हैं उसी तक करने के जुर्थ है वरत सब्जक मझारय सकते हैं लेकिन ब्रोगन इंग्रिश के इतना बोल सकता है, तो हमारे पढ़े लिखे बच्छे तो उससे कई गुना अच्छा बोल सकते हैं। तो नीड ये है कि हम ब्रोकन इंग्लीश से उस बच्चों को उसके फियर को कैसे हटा सकें। मैं बच्चों के सामने जाता है तो कहता हूं, do you have a fear of English? वो कहता है, yes sir. आपना कान दीजिए, मैं आपको अंग्रेजीर के दौर भाशाएं के वाल कान से सीखे जाते हैं। आखों से नहीं है, तो ये हमारे बच्चों को बताने की जरुरत है, और वो हम कर भाएं तो ये सारे के सारे हो जाएंगे, तो ये सारे की जरुचेस के ते सरफ तीन नंबर आया, तो स्लो लगर है, पास से उपर आया, तो एडवांस लगर है. मैंने कहा, केवले, नहीं सर, क्लास में भी पुष्टे हैं सर, पुष्टे हैं, योगेश बताओ, इसका आंसर, योगेश नहीं बता पाया, तो स्लो लगर, घंचाम बता दिया, तो एडवांस करें। तो आपने मुझे टर्न किया, मैं स्लो लगर दर हूँ, जबकि मैं कलापी नहीं हूँ, आप उसके पास जाके बैठे, सर, आपकर कंधा यूज करता हूं. और उस कंधे के पास जाके आपने उसको ऐसा किया और कहा कि आपके समस्थ समस्याओं को मैं अंत कर सकता हूँ और शाहरुकान के एक फिल्म थी मैं हुना और आप बच्चे के पास जाके केवल मैं हुना कहिए बच्चा दी भी यहां से यहां एलिवेट हो जाएगा और बाद में आपको पता चलेगा, जिसको आप slower दर मान रहे थे, वो the most advanced learner of the class में पनोर्ट ही जाता है, तो वो जो touch है, उसकी जरूरत है, और यदि आप touch नहीं करते students को, तो take out D, what remains is ौच, तो बच्चों को आउच करने का महोगा न दे, इसलिए बच्चों को touch करें, sparsh करें कही न कहीं उनके heart में, कही न कहीं उनके head में हम रहें, इसलिए Shakespeare ने कहा था, if you criticize me, if you blame me, if you scold me, I am very heart, आप मुझे गाली दीजे, मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि कही न कहीं में आपके demand में हूँ, और आप मुझे प्यार करिए, मुझे, आप प्रशंसा करिए, तो कहीं न कहीं में आपके दिल में हूँ, और दोनों तरीके से मैं कहीं न कहीं तो आपके पास हूँ, और आप आज के जमाने में कहते हैं, सांस देने की फुरसत नहीं के जमाने में, शांक आप काली तो देर पा रहे हैं, तो कहीं न कहीं में आपके दिल में हूँ, और प् तो उसने कहा यह सारे लोगों ने कहा था Einstein you cannot do it and I did it because of them so all the credit goes to my critics so इसलिए कभीर में भी कहा था निंदक नियरे राखिए तो उन को पास में रखने के जरुबत है और महावित यारों में यह नवाचार करें बहुत सारे निंदा कर दे वाले पैदा होंगे इसलिए निंदा के बारे में कभी चिता मत करें प्रत्ते एक बच्चे को कुछ ना कुछ बोलेगा और उसको आगे चलके याद रहेगा कि आपने मुझे मुझे मौका दिया जिसके कारण मैं आज ऐसा खड़े हो पाया जैसा कि अंगरत के पैर में हीडा ही नहीं हो हाँ पहले तो हम बहुत हिल रहे थे लेकिन अब वो स्थिर हो गए हैं तो वो हमको कही न कहीं क्रॉप्रम पेस असाइन्मेंट देने की जबते नाइक पुछता है कि केस्ट्रीज तो केस्ट्रीज हमारे कोर्स में नहीं है तो कोई दिक्कत भी अपना महावित्या लेग बेस्ट्र प्राइश बच्छों को एक ग्रुप को केस्ट्रीख निकरा सकता है नहीं तो हम कहा कहा खोचते हैं तो हमारे अंदर में है हमारे पास ही नहीं था एक महावित्या ने लिखा सांपुरताई किस्काम ने लेखा कि नो प्लास्टिक और पौनी की बॉट्ल जो थी वह प्लास् कि बात कर रहे हैं और यह हम कह रहे हैं वह बहुत सारे हूंगी उन में से बुछ निखलकर better होंगी और उन में से तो इसको चाहिए होगा इसने नाइक बात करता है शूपर लेकिव डिगरी की न तो कमपारिटिव की न तो पॉसरी डिगरी उसको चाहिए होगी और वही हम को खुजने की ज़रत है वो ग्रेडरिया वन से नहीं के ग्रेडरिया शिक्स कत हो सकता है फार एक्जामबल सर हमारे कॉलिग में तो पेपर का यूज ही नहीं होता सर सारे के सारे नोटिस जो भी जाते हैं वो या तो इमेल में जाते हैं या वाटसाप पे हम शेर करते हैं पेपर यूज नहीं होता और यदि यूज होता भी है तो सर एक साइड में निकालते हैं अगले बार उसी वो recycle करके उसके पीछे साइड में भी निकाल देते हैं और उसके बाद उन सारे को एकठा करके सार पेपर बनाके यह आपको दियाने सर बच्चे पेपर स्टेंब यह उसी पर्म का बना हुआ है सार हमारे बच्चों ने बनाया है This is what we call best out of waste This is what the best practice is all about तो हमें वो भी करने की जरूरत है इस तरीके से best practice को खोजने की जरूरत है NAC के website पे जाके best practice को देखीगा There are 500 best practices which have been incorporated by various institutions और उनसे लेके NAC ने हम सब के लिए रखा है कि आप अपने महाविद्याले के हिसाब से उस best practice को मत लीजिए लेकिन उसमें से कुछ लेकर कस्टमाइज करने की जरूरत है तो अपने महाविद्याले के हिसाब से कस्टमाइज करने की जरूरत है कि इतने भी हमारे नम नियुक सायक राध्यापक है उनका orientation किया जाए उनके subject orientation किया जाए उनको सारे updates की बारे में बताया जाए क्योंकि कई लोगों को स्कून में पढ़ाती हुए आये हैं कई लोगों के पास किसी प्रकार का कोई अनुभाव ही नहीं है तो अनुभाव के बिना वो कैसे अनुभाव कर पाएंगे कि वह बच्चा जानना क्या चाहता है तो इसके HRBC से हमारी लगाता प्रोशिश है चल रही है कि हम सारे महावित्यारियों में जो नावजी राध्यापक हैं उनको कहीं न कहीं orientation करापाएं फिर technology का integration कैसे करें कैसे हम power point presentation बनाएं power point presentation यह नहीं होता कि पूरा का पुरा text बहा दिया जाए power point तो पढ़ना होगा तो उल्टा पढ़ना होगा power point presentation उल्टा पढ़ियेगा presentation होना चाहिए pointed होना चाहिए और उसमे power जो है उस्वेक्टी में होता है जो इसको deliver करता है इन slides में कोई भी power नहीं होता कि निर्जीम है सजीम तो हम उस slide में प्राण वायू फूपने का काम हम करते हैं उस slide तो जिन्दा तो हम करते हैं इसलिए presentation हमारा pointed होके powerful होना चाहिए वह भी हमको बताने के जरुरत है और महावित यारे में gender sensitization के बारे में women and government के बारे में या integration of human values के बारे में professional ethics के बारे में बताने के जरुरत है हर एक profession की अपनी ethics होती है उसको भी बच्चों को बताने के जरुरत है और connect HEIs with local communities कैसे हम local communities के साथ बच्चों को engage करें जिसकी बात में कर रहा था classes to masses और masses to classes की बात कर रहा था वह community engagement है क्योंकि बच्चे वहां से आते हैं और उनको हम latest developments के बारे में बताते हैं आसपास के development की हम बात ही नहीं करते हैं तो कहीं ने कहीं हम उनके साथ बेमानी करते हैं इसलिए यह connect करने की जरुरत है फिर alumni engagement अब NAC ने तो यह भी बंद कर दिया है कि alumni में कितना पैसा होना चाहिए लेकिन NAC है कहता है कि alumni registered होना चाहिए और alumni के लोग आपके महावित्याने में आने चाहिए उनके साथ आपका एक association होना चाहिए अबने का यह मतलब दी है कि कि आपके पैसा दे बलकि alumni अपने resources को टाप करके महावित्याने के लिए क्या-क्या उनकी कर सकती है यह भी बहुत जरूरी है कल मुझे पता चला कि राइबर संभाग का एक workshop ही आपके ही जैसे और कल वहाँ पता चला कि यह क्लरका जो लवन महावित्याने में सहाय अप्रादया भठ है उसने अपने महावित्याने के लिए एक fridge donate किया लिए अब जाके यह सारी चीज़े हो पाएंगे क्यों नाइक के लिए एक बार दो बार आपके लिए करा लेंगे तो कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है कि लगातार की प्रक्रिया है जो हमेशा होती रहनी चाहिए और इसलिए ट्रिक्नाली एडाप्टेशन होना चाहिए मूग और स्वयम हमारे यहां बहुत बढ़िया ई-्रिसोर्स हरेक महावित्याले में हो सकता है आप मूग के पोर्टल में जाएए स्वयम के पोर्टल में जाएए बहुत सारे वहाँ पर आपको ई-्रिसोर्स का फोल्डर बनाके आप लाइप्रेरी में डिपार्टमेंट में रख सकते हैं आपके बच्चे और आप उसको पढ़ सकते हैं तो जिसके हम बात कर लें हैं कि e-resources कहां से मिलेंगे बहुत सारे free e-resources अवेलेबल हैं PDF Drive को देखे PDF Drive में नचाने कितने सारे e-resources free of cost अवेलेबल हैं Project Gutenberg को देखे Project Gutenberg में आपको बहुत सारे e-resources मिलेगें हमने कभी टैप किया ति पीची पाट्षाला जाएए PG वालों में EPG पार्ट शाल है कि ना जाने कितने सारे PowerPoints PDF वहाँ अविलेबल हैं वो इसमें UG के भी अविलेबल है हमें बच्चों को बताना पड़ेगा कि यह सारे e-resources free of cost अविलेबल हैं और हमको अपने महामित्यारे के प्रत्य फैकल्टी को e-vidवान में registration कराना हो विद्वान में है कि लिए तो यह विद्वान में हमारा registration होना चाहिए और जितने ही resources हैं उन सब को हम tap करता हैं तब जाती है technology adaptation होगा quality research की मैं बात कर चुका हूँ mentoring the weak institutions जो पास-पास के private institutions हैं उनके साथ भी collaboration करिए उनके साथ भी linkages करिए क्योंकि यह जमाना ऐसा है साथी बार बटाना एक अकेला ठक जाएगा मिलकर बोज उठाना तो हम सभी मिलकर उस गुर्वत्ता के बोज को उठा सकें और उसको हलका कर सकें वो निहायद जरूरी है और इसलिए educate to elevate हम educate क्यों करें हम educate इसलिए करें कि हम न क्यों स्टाफ को बलके students को भी elevate कर पाएं and what is education education की परिभाशा आप सब की अलग अलग हो सकती है और बीयर वाले education की परिभाशा नहीं कितने बताते लेकिन मेरे बहुत simple सी परिभाशा education की है educate the nation is education Our Note 7 मेरा बगर वाला ही हो सकता है है इदर वाल वाला हो सकता है सामने वाला होसकता है और अब नावर्बल कम्युकेश्शन और पैला और स्विवन आपसे किस तरीके से प treat हो रहा है इसलिए educate करना बहुत does not और educate का सबसे बढ़या process यह है कि हमें learn करना है, relearn करना है और unlearn करना है ताकि again हम learn कर भाएं और यह cyclic है जैसे एक nucleus है और nucleus के चारो और क्या घंते हैं? electron के तो हमको जर्दत ही नहीं है आशेश because electron is always negative then we don't want even neutrons also neutron तो पिनपेंदी का लोटा है we want only protons so all the neutrons must be converted into protons और वही solar system है जिसके चारो और चक्कर लगाने वाले हम आठ जो है वो प्राध्यापक्त है और हमारा solar system का जो center है वो sun है जिसको आप S.U.N. मान लीजिए या आज कल बेकियों को भी हम बेटा कहते हैं S.O.N. मान लीजिए उसके चारो और चक्कर लगाने वाले हम हैं तो उस संग के लिए student-centric activities हम को करने की ज़रत है और इसलिए यदि आप एक साल के लिए प्लान कर रहे हैं तो राइस लगाए यदि आप मान लीजिए एक years के लिए प्लान कर रहे हैं तो ट्रीस लगाए और यदि आप century के लिए खब्ले बढ़ियां वो पाएगा कि वहन कहने से नीव होगा लेकिन आग 36 गडियां सब्ले बढ़ियां नायक में हो चुका है और हम 36 गड़ को एक बड़े मुकाम पर ले जा चुके हैं हम 36 गड़ की नई इबादत लिए और नई इबादत हम और लिखते चले जा रहे हैं शास्की महावित्यालियों का 112 महावित्यालियों का मुल्यांगन इसी बात का ग्यों तक है और आगे चलकर हम समस्त्र अशास्की महावित्यालियों का भिनायक से मुल्यांगन कराने के लिए करेंगे ताकि तराजु जो है कुझ जैसे आप गोर्ट पे जाते हैं तो तो इसलिए यदि आप परिवर्तन देखना चाहते हैं, तो we must be the change we wish to see in ourselves, तो इसलिए आपने देखा हुआ लिंक अपर्टाइसमेंट में, वो लिंक अपर्टाइसमेंट आता है, और ऐसे गुजरता है, और वो ऐसे देखता है, सफिती की चंकार उससे हो के गुजरती है, तो चेंज को हमको गले लगाना है, और चेंज के साथ हमें रहने की जरुरत है, तब जाके हमारी गुर्वत्ता का उन्येंट पुटाएगा, आपने इतने देख कर मुझे सुना, इसके लिए आपका विशेश लुखसेद हैं।